नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। Zindagi Ki Roshni का कामकाज किस तरीके से चालू होता है, कितने हमारे मेंबर बने और जो भी मदद मिलती है डोनेशन के रूप में या फिर सभासद फीस के रूप में, उसका हम इस्तेमाल किस तरीके से करते हैं, उसके बारे में हम हर महीने मतलब बात करते हैं। तो आज की जो वीडियो है वो इसी को लेकर है। तो आज इस महीने में दोस्तों मतलब जो भी हमने जनवरी में सॉरी फरवरी में काम किया उसके बारे में आज हम मतलब बात करने वाले हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि कितने हमारे मेंबर बने और कितने लोग जुड़े हैं अब तक Zindagi Ki Roshni से। तो अब तक दोस्तों ऑफिशियल जो मेंबर है वो 206 बने हैं और उनमें से 92 बानवे लोगों ने इस संस्था के लिए कुछ मदद की है और बाकी के लोगों ने वो ऑफिशियली जुड़े नहीं हैं लेकिन उन्होंने संस्था की मदद की। मैं मतलब दिल से उनका आभार प्रकट करता हूँ। बाद में पी एल आर के जो ऑडियो है और मतलब सारा जो डेटा है वो अब तक 224 लोगों को भेजा है, उसमें से 104 लोगों ने संस्था के लिए मदद की है, बाकी के लोगों ने मतलब बाद में करेंगे वगैरह से कहा है। और जो भी जानकारी मैं लिख कर देता हूँ तो वो अब तक 219 लोगों को भेजी है और उसमें से 114 लोगों ने मदद की है संस्था को और बाकी के लोगों ने बाद में करेंगे वगैरह कहा है। तो इस तरीके से जो मेंबर है वो अब तक इतने बने हैं दोस्तों। और इसके बाद हम बात करते हैं कि जो भी मतलब डेटा, जो भी मतलब राशि जमा हुई इस महीने मतलब फरवरी के महीने में, उसका हमने इस्तेमाल किस तरीके से मतलब लोगों के लिए किया। तो सबसे पहले मैं आपको कहता हूँ कि वो मतलब बंगाल की जो एक माता जी है जिनकी मतलब बहू और बेटा उनका मतलब एक एक्सीडेंट में चले गए और उसके बाद अपने पोती को लेकर वो रहती है और उसकी मतलब अवस्था बहुत ही मतलब गरीबी मतलब जैसी वो जी रही है। तो उसको हम मतलब जितना हो सके अभी मुझे लगता है चार पाँच महीनों से हम उसको पूरे महीने का मतलब राशन देने की कोशिश करते। तो सबसे पहले उसको मदद की गई फरवरी के मंथ में सबसे पहले। बाद में एक छत्तीसगढ़ की दीदी है दोस्तों, उसके हस्बैंड नहीं है, उसके बच्चों के पढ़ाई के लिए कुछ मतलब राशि उनके लिए मतलब दी गई ताकि बच्चों को मतलब स्कूल की फ़ीस भरे और मतलब अगर उसमें बचते हैं तो मैंने कहा कि बुक्स, नोटबुक्स और टेक्स्ट बुक्स इसके लिए वो इसका इस्तेमाल कर सकती है। बाद में एक उड़ीसा की माता जी है दोस्तों, उसका भी हस्बैंड नहीं है और उसको कोई बच्चे नहीं है, लेकिन उसके ऐसी मतलब कंडीशन थी, उसके मतलब पति ही कमाता था और उस, उसके बाद उसको मतलब उस, मतलब बहुत मुश्किलात होने वाले थे मतलब आगे के लाइफ के लिए। तो उसको जितना हो सके मतलब वो अपना घर का राशन थोड़ा सा ये कर सके और अपने आप को संभाल सके, तो इतना उसको मदद करने की कोशिश करी। तो जितना हो सके अगले भी महीने जब तक वो मतलब उसको एक छोटी मोटी नौकरी ना मिल जाए और वो अपना थोड़ा सा चरितार्थ ना चलाए, उसको अगले भी महीने जित-, जितना हो सके मतलब मदद करने की मतलब कोशिश की, की जाएगी Zindagi Ki Roshni की तरफ से। और एक सर थे, उनका नाम है संदीप परब, मैंने पहले भी इनके बारे में आपको कहा था। तो इनका एक आश्रम है दोस्तों, छोटा सा ही है, ज़्यादा एकदम बड़ा नहीं है। तो वो अपने हिसाब से जितना हो सके उन लोगों को मतलब जिनका कोई भी नहीं होता, निराधार लोगों को वो आश्रित ये करते हैं और उन, उनमें मतलब उसी तरीके से वो काम कर रहे हैं। तो उनके आश्रम के लिए थोड़ा सा मतलब उनको जितना हो सका Zindagi Ki Roshni से मदद की गई।
और आखिर में नांदेड़ की एक माता जी है दोस्तों, उनके बेटा इस दुनिया से में नहीं है अब, और वो मतलब उसकी भी कंडीशन थोड़ी सी बुरी ही थी, तो उसको दवाई के लिए जितना हो सके इस माता जी ने एकदम शुरुआत में, मुझे लगता है पाँच छः महीने पहले वो जुड़ी थी Zindagi Ki Roshni के तरफ, Zindagi Ki Roshni में, और तब उसने सभासद फीस भी भरी थी। तो मतलब बाद में जब मुझे इसकी कंडीशन इतना उस वक्त पता नहीं था, बस उसने इतना ही कहा था कि उसका बेटा नहीं है, तो मुझे लगा कि और इसका परिवार वगैरह होगा, लेकिन ये बेचारी अकेले ही रहती है। और वो मतलब उसकी बातें मुझे हाल ही में, मुझे लगता है पंद्रह बीस दिन पहले उसने मुझे अपनी मतलब उससे बात हुई थी व्हाट्सअप ऑडियो कॉल पर, तो और उसने मुझे मतलब सारी जानकारी जब दी तो मुझे ये लगा कि हम मतलब उसके लिए कुछ करें। तो उसको दवाई के लिए जितना हो सके मतलब तीन चार उसकी कुछ दवाई लानी थी, और उसको वो कह रही थी कि ज़्यादा मतलब ज़्यादा खर्ची का है वो, तकरीबन सात सौ आठ सौ रुपये उसको लगते हैं वो, तो उसके लिए उसको दवाई के लिए मदद की गई। तो इस तरीके से मतलब इस फरवरी के महीने में दोस्तों हमने मतलब लोगों को मदद करने की कोशिश करी। ये मदद Zindagi Ki Roshni या फिर मैंने किया ऐसा मैंने ज़रा भी नहीं कहूँगा। ये सारा जो मतलब मतलब ये इसका सब क्रेडिट दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, क्योंकि सच में आजकल मतलब लोग हर महीने भी दे रहे हैं और मैं मतलब दिल से उनके शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, क्योंकि आपकी वजह से मतलब इतना सब कुछ हम कर पा रहे हैं या फिर मतलब आप कर पा रहे, कर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, क्योंकि इन सारी चीज़ों से मुझे मतलब बहुत ये मिलता है कि जैसे उसके दवाई के लिए पैसे, तो इन सारी चीज़ों से सच में बहुत खुशी मिलती है कि कहीं ना कहीं हम एक मतलब अर्थपूर्ण जीवन जी रहे हैं कि किसी के हम काम आ रहे हैं। तो सच में जिन लोगों ने मदद की है मैं दिल से मतलब आपके आभार प्रकट करता हूँ और मैं मतलब ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि आप और आपका परिवार हमेशा मतलब खुश रहे और मतलब सच में आप ईश्वर हमेशा आपको खुश रखे सच में दोस्तों। तो अब मैं कहता हूँ कि Zindagi Ki Roshni अभी जो नए जुड़े हैं लोग, Zindagi Ki Roshni ये एक कंसल्टेंसी है दोस्तों जो उनके लिए मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। इस संस्था से जुड़ने के लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस रखी है और इस पाँच सौ रुपये में उनको तकरीबन सौ पी डी एफ किताबें, इसमें क्या आधी अंग्रेज़ी में है और आधी हिंदी में है, ये सौ पी डी एफ किताबें, उसके साथ साथ पाँच पास्ट लाइफ रिग्रेशन के लिए ऑडियोज़, तीन पास्ट, दो पास्ट लाइफ रिग्रेशन के है, एक डिप्रेशन की है, एक हेल्थ से रिलेटेड रिलेटेड है और एक जो है वो एकाग्रता बढ़ाने के लिए है। तो इस तरीके से पाँच पी एल आर के लिए ऑडियोज़, पाँच मेडिटेशन ध्यान के लिए ऑडियोज़ और दस ऑडियो बुक्स। तो ये सारा जो डेटा है वो उनके ईमेल पर या फिर व्हाट्सएप पर भेजा जाता है। पीडीएफ जो किताबें हैं दोस्तों, वो जो मतलब वो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर पढ़ने वाली ऐसी मतलब किताबें हैं, वो ई बुक्स उसको हम कह सकते हैं, क्योंकि कभी कभी कुछ लोगों को लगता है कि पेपर बुक्स, और ऐसे भी लोग कहते हैं, वो मुझे पहला कहना था लेकिन मैं भूल गया कि बहुत सारे लोग ऐसे भी मतलब सवाल पूछते हैं कि जो हम मदद करते हैं जिन लोगों को, हमेशा उनका कोई भी नहीं होता, ऐसा क्यों होता है, या फिर उनके उन्होंने किसी को खोया है, ऐसा क्यों होता है। तो मैं मतलब ऐसा खोजने के लिए नहीं जाता किसी को मदद करने के लिए। जैसे हम मतलब जैसे लोग मिलते हैं मुझसे, ज़्यादातर लोग Zindagi Ki Roshni में जो जुड़ते हैं, तो आपको ही पता होगा कि हमारा ज़्यादातर मतलब जो कंटेंट है वो उसके लिए ही मैं बनाने की कोशिश करता हूँ जिन्होंने किसी अपने को खोया होता है। तो इसलिए ऐसे ही लोग मतलब हमें आ, मतलब संपर्क करते हैं और उसमें से अगर किसी कोई परिस्थिति ऐसी हो तो उसको Zindagi Ki Roshni की तरफ से मदद की जाती है, क्योंकि मतलब को कुछ लोगों ने मुझे ये सवाल पूछे तो मुझे लगा कि मैं मतलब ये सारी बातें आपसे मतलब शेयर करूँ कि इसलिए ज़्यादातर लोग ऐसे ही जुड़े होते हैं Zindagi Ki Roshni के। मुझे लगता है कुछ मतलब दस परसेंट वगैरह कुछ ऐसे लोग होंगे जिन्होंने किसी अपने को खोया नहीं है, बस वो ऐसे बस जानकारी के लिए वगैरह जुड़ते हैं या फिर मदद करते हैं। ऐसे बहुत कम लोग होंगे, लेकिन ज़्यादातर जो लोग मदद वगैरह करते हैं या फिर ज़्यादातर जो संस्था से जुड़ते हैं उन्होंने किसी अपने को खोया होता है और कहीं ना कहीं उनको मतलब उस दुख दर्द का पता होता है कि इसलिए वो कहीं ना कहीं वो मतलब ये मदद करने की कोशिश करते हैं और जितना हो सके मतलब इससे ही मतलब फ़िलहाल ये काम वगैरह चल रहा है। और जितना मतलब मैं अपना अहोभाग्य समझता हूँ कि आप लोग इससे जुड़े और हम मतलब मिलकर ये सारी चीज़ें कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें सारा क्रेडिट सच में आपका ही है दोस्तों। तो Zindagi Ki Roshni मतलब इस तरीके से चल रही है, जितना हो सके आगे मतलब मुझे और भी अगर मैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको कुछ देने की कोशिश कर सका तो मैं ज़रूर इसकी कोशिश करूँगा। और मैं ईश्वर से भी यही प्रार्थना करूँगा कि जब तक मतलब मेरी जान है मैं ज़्यादा से ज़्यादा मतलब लोगों के काम आ सकूँ। तो इसके लिए मतलब आपने अब तक जो भी मदद की है दोस्तों, मैं दिल से मतलब हाथ जोड़कर आपके आभार मानता हूँ और यही प्रार्थना करता हूँ कि आप हमेशा खुश रहना दोस्तों, आप हमेशा खुश रहना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।